एक बहुत ही बूढ़ा आदमी लगभग मरने की कगार पर है। वो बहुत बीमार है और जोर जोर से खांस रहा है। उसकी पत्नी कांता दवाई लेकर आती है। ये लो, दवाई खा लो।
अब ये दवाइयाँ भी कुछ दिनों तक ही मेरा साथ दे पाएँगी कांता।
चुप करो बुढ़ऊ, इतनी आसानी से मुझसे पीछा ना छुड़ा पाओगे तुम। इसी तरह से दोनों पति पत्नी अकेले ही गरीबी में अपना जीवन जी रहे होते हैं। कांता का बूढ़ा पति कब उसे छोड़कर इस दुनिया से चला जाएगा, ये खुद कांता को पता नहीं है। एक रात अचानक बारिश होने लगती है। कांता का पति बीमार हालत में बारिश को देखते ही घर के बाहर चला जाता है। बाहर जाते ही उसका पैर फिसल जाता है और वो वहीं सड़क पर गिर जाता है।
बचाओ
अरे, कहाँ चले गए?
बचाओ।
कांता भागकर घर के बाहर जाती है तो देखती है कि उसका पति बाहर पड़ा हुआ है। कांता उसे किसी तरह घर के अंदर लाती है और उसके कपड़े बदलवाकर बिस्तर पर लिटा देती है। वो उस पर गुस्सा करने लगती है। इतनी रात में बाहर बारिश में जाने की क्या ज़रूरत थी? बच्चे हो क्या? अभी कुछ हो जाता तो?
<coughs> कांता, मैं बाहर बारिश में नहाने नहीं गया था, बल्कि ये देखने गया था कि आसमान में पूरा चाँद दिखाई दे रहा है या नहीं।
तुम सच में सठिया गए हो। इतनी तेज बारिश हो रही है। बादलों ने आसमान घेर रखा है। चाँद कहाँ दिखाई दे जाएगा भला? वो बूढ़ा आदमी कुछ सोचता है और फिर कांता से बोलता है कि
कांता, मरते समय मेरे गुरुजी ने मुझे कोई चीज़ दी थी जो उस बक्से में रखी हुई है। उन्होंने कहा था कि जिस पूर्णिमा की रात बारिश हो रही हो, उसी रात पूरा चाँद भी दिखाई दे रहा हो, उस दिन ही वो बक्सा खोलना, तब तेरी ज़िंदगी और नसीब सब कुछ बदल जाएगा। पर आज तक ऐसा संयोग ही नहीं बना। जिस पूर्णिमा की रात पूरा चाँद दिखता है, उस रात बारिश नहीं होती, और जिस पूर्णिमा की रात बारिश होती है, उस रात पूरा चाँद नहीं दिखता।
अच्छा तो इसीलिए तुम उस बक्से को किसी को छूने नहीं देते।
हाँ कांता,
इस बारे में मुझे आज तक क्यों नहीं बताया? हम्म?
गुरुजी ने किसी को भी इस बारे में बताने से मना किया था,
तो फिर आज क्यों बताया मुझे? बोलो।
क्योंकि मेरा बुलावा आ चुका है। अलमारी में उस बक्से को मैंने इतने दिनों तक संभाल के रखा है। अब से वो तुम्हारी ज़िम्मेदारी है। मेरे जाने के बाद अगर ऐसी रात आए कि चाँद भी पूरा दिखे और बारिश भी हो तो उस बक्से को खोलना तुम्हें इस गरीबी से मुक्ति मिल जाएगी, कांता।
ये कहते हुए वो बूढ़ा मर गया। कांता ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। उसके रोने की आवाज़ सुनकर गाँव वाले वहाँ आ जाते हैं और अगले दिन उसके रिश्तेदार आकर उसका अंतिम संस्कार कर देते हैं।
काकी, दिन भर बैठकर यहाँ रोया मत करो। अपनी उम्र से ज़्यादा ही जी गए काका।
उसके इतना बोलते ही कांता उसे एक तमाचा खींचकर मारती है और वो वहाँ से चला जाता है। रात में कांता के सब रिश्तेदार छत पर बैठकर आपस में बातें कर रहे होते हैं।
अब फूफा तो रहे नहीं। इस बुढ़िया के नाम पर ही ये मकान और कुछ खेत हैं। इसे डरा धमकाकर जल्दी से सारी जायदाद अपने नाम करवा लेते हैं। देखो अजय भाई साहब, जो भी मिलेगा सबको बराबर मिलेगा। हाँ हाँ सबको मिलेगा। कल सुबह होते ही उस बुढ़िया को समझाते हैं। प्यार से मानती है तो ठीक, वरना हमारे पास और भी रास्ते हैं। हाँ भाई साहब, कोई औलाद तो है नहीं, बस एक बेटी और मैं उसका दामाद।
सुबह होते ही सारे रिश्तेदार कांता के पास पहुँच जाते हैं। कांता भी अब पति खोने के बाद बीमार ही रहने लगी।
अम्मा ये लो, इस कागज़ पर साइन कर दो।
क्या है बेटा?
देखो अम्मा, ये घर और खेत अब आपके किसी काम के नहीं। आपकी भी उम्र हो रही है, न जाने कब बुलावा आ जाए, इसलिए आप अपने घर और खेत की ज़िम्मेदारी हमें दे दीजिए। हम अच्छे से संभालेंगे सब कुछ।
इतने में कांता उन दोनों को एक एक थप्पड़ मारती है। तुम लालची लोगों को अपनी जायदाद देने से अच्छा मैं किसी अनाथ को ये टूटा फूटा घर दे दूँगी। कम से कम उसे छत तो मिलेगी और दुआएँ भी देगा। भाग जाओ यहाँ से। उसके रिश्तेदार उस वक्त तो वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन कुछ न कुछ प्लान वो लोग करने लग जाते हैं।
बहुत हो गई प्यार से बात इस बुढ़िया से, अब दूसरा तरीका अपनाना पड़ेगा।
अगली रात वो लोग कांता के कमरे में जाते हैं और अंदर घुसते ही सबसे पहले पंकज कांता का मुँह टेप से बंद कर देता है।
बहुत बढ़िया पंकज, अब इसकी आवाज़ बाहर तक नहीं जाएगी। अब बोल बढ़िया, इन कागजों पर साइन करेगी या नहीं?
कांता ना में सिर हिलाती है। उसकी आँखों से आंसुओं की धारा भी बहने लगती है। इतने में अजय और पंकज कांता को मारने लगते हैं। मार मार कर कांता की हालत बिगाड़ देते हैं वो लोग। कांता के बहुत चोटें लग जाती हैं। उसके खून भी निकलने लगता है।
बस कर अजय, कहीं ये मर गई तो हम सब फंस जाएँगे। अब कल तक इसका बाप भी आएगा साइन करने। हाँ चलते हैं अभी। मारपीट के कुछ नहीं हुआ तो कोर्ट में केस करेंगे और सब कुछ छीन लेंगे इस बुढ़िया से। हाँ इसके पास तो केस लड़ने के लिए भी पैसे नहीं है, हम आराम से जीत जाएँगे।
इतना कहकर वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। कांता की आँखों से आँसू बरस रहे होते हैं। तभी आसमान से पानी भी बरसने लगता है। कांता अपने पति को याद करके बारिश में भीगने लगती है। आज इसी बारिश में भीग कर मैं भी तुम्हारे पास आ रही हूँ बुढ़ऊ। इतना कहते ही बारिश और भी तेज हो जाती है। अचानक कुछ बादल छट जाते हैं और पूरा चाँद दिखाई देने लगता है।
तभी उसे अपने पति की कही वो बात याद आती है। आज बारिश भी हो रही है और चाँद भी पूरा है। देखती हूँ कि आखिर उस बक्से में ऐसा क्या है। कमरे में आ जाती है और उस बक्से को खोलती है। उस बक्से में एक साधारण सा बहुत पुराना चिमटा निकलता है और कुछ इसमें तो सिर्फ़ एक चिमटा है, वो भी इतना पुराना। इस चिमटे के लिए इतनी बड़ी शर्त क्यों रखी थी गुरुजी ने? चलो कोई बात नहीं, इस चिमटे को अपने पति की आखिरी निशानी समझकर रख दूँगी और जब तक ज़िंदा हूँ इसी चिमटे से रोटी बनाऊँगी। अगले दिन जैसे ही कांता उस चिमटे से रोटी उठाती है, वैसे ही वो रोटी सोने की बन जाती है। कांता हैरान हो जाती है, हाँ, ये रोटी सोने की कैसे बन गई? अब कांता कुछ और भी चीज़ें उस चिमटे से उठाती है और वो भी सोने की बन जाती है। अब कांता जिस सामान को भी उस चिमटे से उठाती, सब सोने का बन जाता। तब कांता को मामला समझ में आता है, अच्छा तो ये बात है, ये जादुई चिमटा है। उसके कुछ ही दिनों बाद फिर से उसके रिश्तेदार एक वकील को लेकर आते हैं, पर वो लोग देखते हैं कि वहाँ पर अब एक हवेली और एक अनाथ आश्रम बना हुआ है, बाहर सिक्योरिटी भी है।
ये हमारे रिश्तेदार का घर है। ओ भाई ओ, कांता मैडम का कोई रिश्तेदार नहीं है, समझे? उन्होंने कहा है कि कोई भी रिश्तेदार बताकर आए तो उसकी अच्छे से धुनाई कर देना।
वो सब अपनी आँखों पर यकीन ही नहीं कर पाते। अब कांता गरीब अनाथ बच्चों को अपनी हवेली में पालने लगती है। कुछ बड़े लोग भी वहाँ रहते हैं। अब कांता के पास किसी चीज़ की कमी नहीं है और इस तरह से कांता बहुत खुशी खुशी रहने लगती है। बंटी और बबली दोनों सगी बहनें, दोनों ही एक नंबर की चालाक थी। वो बूढ़ी औरतों का भेष बनाकर अलग अलग गाँव में जाती थी और जहाँ भी सीधी साधी अमीर सेठानी औरतें दिखाई दें, उनको ठग लेती थी। अरे मोरी मैया, ये तो सच में जादू हो गया। मुझे भी कोई ऐसी दवाई दे दो, मैं तो बिल्कुल ऐसी बीस साल की जवान लड़की बनना चाहती हूँ। <laughs> मेरे पति तो मुझे पसंद ही नहीं करते, हमेशा मुझे बुढ़िया बुढ़िया कहकर चिढ़ाते रहते हैं। सही कह रही हो बहन, मेरे पति भी मुझे ऐसे ही सुनाते हैं कि तू तो अब बूढ़ी हो गई है, तेरे ऊपर कुछ पहना ओढ़ा अच्छा नहीं लगता। अब दिखाऊँगी मैं कितनी सुंदर लगती हूँ। वैसे ये दवाई खाकर हम कितने दिन में जवान हो जाएँगे? बस एक बार ये एक हफ़्ता दवाई खा लो, उसके बाद आने वाले एक हफ़्ते के अंदर तुम्हारे अंदर बदलाव आ जाएगा। पर ये दवाई महँगी है, इतना याद रखो, इक्यावन हज़ार रुपए का शगुन डालना पड़ता है तब ये दवाई मिलती है और तभी ये अपना असर दिखाती है। अब तुम पाँचों अगर जवान होना चाहती हो तो कल इक्यावन हज़ार रुपए ले आओ और ये दवाई ले जाओ। अरे वो अरे वो तो कोई दिक्कत नहीं है, पैसों की चिंता तुम ना करो, हम कल ही ले आएँगे। पर मेरी तो अब बहन की लड़की की शादी है, मैं सोच रही हूँ कल से ही दवाई शुरू कर दूँ। हाँ, आप कल से ही दवाई शुरू कर दो, तभी आप मेरी तरह सुंदर बन पाओगे। ठीक है, तो फिर हम सब कल पैसे लेकर आ जाएँगे, तुम हमें दवाई दे देना। हम्म?
मोहनपुर गांव की सारी अमीर बड़े घर की औरतें बंटी और बबली के झांसे में आ जाती हैं और उनसे दवाई खरीद लेती हैं। बंटी और बबली तो अपना काम करके उन औरतों को ठग कर कब का वहां से रफू चक्कर हो चुकी थी, पर मोहनपुर गांव की औरतें अपना सिर पीटती रह गई। उनके घर में सभी उन्हें डांटने लगे।
अरे तुम पागल हो क्या? तुम्हारी उम्र हो गई, बाल पक गए, पर अक्ल अभी भी बच्चों वाली है। ऐसे भला दवाई लेकर कोई इतना जवान हो जाए कि बीस साल की लड़की बन जाए। तुम्हें क्या हो गया था बताओ? फालतू के पैसे खराब हो गए और वो औरतें तुम्हें ठग कर चली गई।
अरे मुझे अकेली को क्यों डांट रहे हो? सब किया धरा उस सुशीला का है, वही मुझे उन औरतों के पास ले गई थी। पर मुझे अभी तक समझ में नहीं आ रहा है कि उनमें से एक बूढ़ी दादी और वो उसकी पोती, क्या जो हमें पागल बना रही थी, वो दादी पोती है क्या?
तुम यहाँ अपना गणित लगाती रहो और वो दोनों राम जाने किसी और को लूट रही होंगी।
बिल्कुल सही। बंटी और बबली अब सीतापुर गांव में पहुंच चुकी थी। अब उनका अगला निशाना यहाँ की अमीर घर की औरतें। बंटी चल अगला निशाना ढूंढते हैं, थोड़ा गांव में घूम आए। ठीक है, पहले इन सबका विश्वास भी तो जीतना होगा। अरे वो तो हमारे बाएं हाथ का खेल है। बंटी और बबली दो बुढ़िया बनकर सीतापुर गांव में घूमने लगी। वो एक चौपाल के पास से गुजरी। वहां कुछ बड़े घर की औरतें बैठी हुई आपस में गप्पे मार रही थी। बंटी और बबली जानती थी कि ये सही मौका है। अरे लाजवंती, कितने दिन में मैं जवान हो जाऊंगी? दवाई की पांच खुराक तो मैंने खा ली है। सुमित्रा, तुझे सब्र नहीं है। मैंने तुझे कहा ना, तू देखना सुंदर लड़की में ना बदल जाए तो मेरा नाम बदल देना। मैंने भी वो दवाई शुरू कर दी है। अरे हम जैसी बहुत बूढ़ी औरतें उस दवाई को खाकर जवान हुई हैं। ये दोनों बुढ़िया औरतें गांव में नई दिखाई दे रही हैं, पर ये किस दवाई की बात कर रही हैं, जरा पूछ तो। अरे बहन जी, जरा रुकना, आपको इस गांव में पहली बार देखा है। आप ये किस दवाई की बात कर रहे हो? <laughs> जी नमस्ते, हम दोनों <laughs> हम दोनों तो बूढ़े से जवान होने की दवाई की बात कर रहे हैं। हम वो दवाई खा रहे हैं। अब बूढ़े शरीर से काम नहीं होता, उम्र हो चली है, शरीर कमजोर हो गया है। हमें किसी ने दवाई दी थी कि इसको खाने से हम बहुत जल्दी जवान लड़की बन जाएंगे, तो हम इसी बारे में बात कर रहे हैं। हाय हाय हाय, सचमुच बुढ़ापा झेला ही नहीं जाता। कभी कोई बीमारी शरीर को घेर लेती है तो कभी कोई। हमसे अब बुढ़ापा सहन नहीं होता, इसलिए हम जवान होने की दवाई खा रहे हैं। हम्म, अच्छा, तो उससे कोई भी जवान हो सकता है? अगर हम लोग वो दवाई खाएं, क्या तुम हमें भी वो दवाई दे सकती हो? <laughs> हाँ, क्यों नहीं, वो दवाई तो हम जरूर दे सकते हैं। अ, उसके लिए इक्यावन हजार रुपए देने होंगे, वो शगुन होता है। हाँ हाँ ठीक है ठीक है, पर पहले आप हमें इस बात का सबूत दो कि वो दवाई सचमुच हमें जवान बना देगी। मेरी दवाई को पांच दिन हो चुके हैं, बस कल एक दवाई और लेनी है, फिर परसों मैं तुम्हें एक जवान लड़की के रूप में दिखाई दूंगी।
ठीक है तो फिर हम परसों ही दवाई खरीदेंगे। पहले तुम्हें देख तो ले, आजकल चोर उचक्के बेईमान ठग बहुत लूटने लगे हैं। अरे तो ठीक है, आप जब परसों सुमित्रा को लड़की के रूप में देखोगे, तभी आपको विश्वास होगा। यार बबली, अब कुछ दिनों के लिए बाहर घूमने चलेंगे, बस ये थोड़े और पैसे आ जाए। बहुत थक गई हूँ मैं ये बुढ़िया बन बनकर। ठीक है, बस ये काम हो जाए, फिर इस बार हम लंबी छुट्टियों पर चलेंगे। बंटी और बबली इस बार बहुत खुश थी, क्योंकि उनके पास इस बार बेईमानी के बहुत सारे पैसे जुड़ चुके थे। अगले दिन गांव की सारी अमीर घर की औरतें बंटी और बबली के पास दवाई लेने पहुंच जाती हैं। ये मेरी ननद है, कल ही दूसरे गांव से आई है। मैंने इसे भी आपके बारे में बताया तो ये बोल रही है कि इसे भी वो दवाई चाहिए जिससे आप बूढ़े से जवान हो जाओ। वैसे आपकी दूसरी साथी कहाँ है? क्या वो जवान हो गई? हाँ बहन जी, वो तो कल रात को ही जवान हो गई थी। अरे सुमित्रा, जरा सामने आ जल्दी से, इन्हें अपना जादू दिखा। सब औरतें चौंक जाती हैं क्योंकि बबली अब एक लड़की के रूप में थी। तभी सेठानी की ननद बोली, क्या बात है, वैसे कितने दिन लगे आपको बुढ़िया से जवान होने में? <laughs> मुझे तो एक हफ्ता लगा था। वैसे अब दवाई में नया तरीका अपनाया गया है, आप सबको सिर्फ दो दिन ही लगेंगे। अब आप जल्दी से ये पैसे जमा कर दो तो हम आपको दवाई दे दें। दो दिन का इंतजार क्या करना है, मैं आपको अभी लड़की बनकर दिखा देती हूँ। सेठानी की ननद कोई बूढ़ी औरत नहीं थी, बल्कि सेठानी की भतीजी ये सब नाटक कर रही थी, जो पिछली रात ही अपनी बुआ के घर रहने आई थी। जब सेठानी की भतीजी रीमा को ये बात पता चली तो उसे दाल में कुछ काला लगा, क्योंकि उसकी अपनी सहेली की माँ के साथ ऐसा हो चुका था और वो बदमाश औरतें कहीं नहीं मिल रही थी। बुआ जी, ये कोई बूढ़ी औरतें नहीं, ये दो चालाक लड़कियां हैं, ये ठग हैं। गांव-गांव जाकर सबको बेवकूफ बनाती हैं और पैसे ठगती हैं। असल में इनका नाम बंटी और बबली है। पहले ये दो बुढ़िया के रूप में गांव में जाती थी, फिर इनमें से एक अपने रूप में वापस आ जाती है। बस यही सारी औरतें धोखा खा जाती हैं। ये अपना मेकअप उतार देती है। अच्छा, ऐसी बात है, हम तो इनके जाल में फंसे ही जा रहे थे। अब तुम दोनों को यहाँ से कोई नहीं भागने देगा। रीमा बिटिया, जल्दी से चौधरी साहब को और बाकी गांव वालों को भी बुला लो। इन दोनों को पकड़ना बहुत जरूरी है। बबली, हमारी चालाकी हम पर भारी पड़ गई। अब तो हमें ये पुलिस के हवाले करके रहेंगे। तुम ठीक कह रही हो बहन, कोई बात नहीं, थोड़े दिन जेल की रोटी खा लेंगे। रीमा की समझदारी से बंटी और बबली, जो कि बहुत समय से लोगों को ठगने का काम कर रही थी, उन्हें पुलिस पकड़ लेती है और उन्हें जेल हो जाती है। दोनों को अपने किए की सजा मिल जाती है। बंटी और बबली दोनों को समझ आ गया था कि चोर कितना भी समझदार हो, कितना भी चालाक हो, पर एक ना एक दिन उसे अपराध की सजा जरूर मिलती है। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी kahaniya देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।